अस्सलाम वालेकुम my name is Maria Parveen and welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम ENG101 के लेक्चर नंबर 25 को डिस्कस करने जा रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या किया था, सेंटेंस की जो है एरर्स को आइडेंटिफाई किया था। उसमें हमने एक जो है उस एरर को डिस्कस किया था, सेंटेंस फ्रेगमेंट को। उसके बाद रिमेनिंग जो है उसको हम आज डिस्कस कर लेते हैं। तो इस लेक्चर में जो है उसमें एफ यूज्ड और कॉमा स्प्लाइस सेंटेंसेस जो है इनको डिस्कस करेंगे। और ये दोनों किसकी टाइप्स हैं, किसकी काइंड्स हैं, रन ऑन सेंटेंसेस की। तो सेंटेंसेस के दूसरा एरर कौन सा है, रन ऑन सेंटेंसेस। फ्रेगमेंट्स में क्या होता था कि जो है सेंटेंस जो है उसमें वर्ब या सब्जेक्ट जो है वो मिसिंग होता था और उस सेंटेंस जो है से जो है कंप्लीट थॉट नहीं मिल रही होती थी। और रन, रन ऑन एरर में क्या होता है यहाँ पे ये भी देख लेते हैं। इसकी पहली काइंड कौन सी है, F used sentences. F use sentences में क्या होता है कि two or more sentences that run together with no marks of punctuation between them are said to be F used. कि यहाँ पे क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा जो सेंटेंसेस होते हैं उनको इकट्ठा जो है वो कंबाइन किया जाता है और उनमें कोई पंक्चुएशन या कोई जो है, उम, पंक्चुएशन मार्क जो है उसको यूज़ नहीं किया जाता। इनको एफ यूज सेंटेंसेस कहा जाता है। और इसमें क्या होता है कि they two sentences are two complete sentences thought are simply stuck together into one sentence. इसमें क्या होता है कि इनमें जो दोनों थाट्स होती हैं, दोनों दो सेंटेंसेस होती हैं, उनमें जो थाट दी जा रही होती है या जो स्टेटमेंट दी जा रही होती है उसको कंबाइन करके लिख दिया जाता है। तो ऐसे सेंटेंसेस जो होते हैं उनको आप क्या कहते हैं कि ये एक्सट्रीमली केयरलेस सेंटेंसेस है, इग्नोरेंट, इसमें इग्नोरेंट पाई जाती है। क्यों पाई जाती है? क्योंकि दो सेंटेंसेस जब कंबाइन किए जाते हैं तो उसमें जो है उनके आइडियाज़ अगर डिफरेंट होते हैं और उनमें जो है कोई सेपरेशन का जो है सैम्बल, पंक्चुएशन का सैम्बल यूज़ भी नहीं किया जाता, तो उसमें जो है उसके में थाट जो है उसकी समझ नहीं आ रही होती कि इसमें जो है दोनों के आइडियाज़ डिफरेंट क्यों हैं और कैसे कहा जा रहा है, कोई समझ नहीं आती उस सेंटेंस की। तो उसको क्या कहता है, क्या कहा जाता है, एफ यूज सेंटेंसेस। अब इन सेंटेंसेस के एग्जांपल्स देख लेते हैं। एग्जांपल्स में क्या है कि computer skills are useful in college, कि कंप्यूटर स्किल्स जो हैं वो कॉलेज में यूज़फुल होती हैं। उसके बाद कहा जा रहा है कि they will help you in getting a job as well. अब यहाँ पे समझ नहीं आ रही क्या बात की जा रही है, दो सेंटेंसेस को जो है वो कंबाइन किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे क्या कहा जा रहा है। उसके बाद मैं आप लोगों को बताती जाऊँ कि इनमें डिफरेंस जो है और इसको जो है आइडेंटिफाई कैसे करना है। तो एफ यूज़ क्या होता है, जिसमें जो है दो सेंटेंसेस को जो है कंबाइन किया जाता है और उनमें कोई पंक्चुएशन मार्क जो है वो यूज़ नहीं किया जाता। कॉमा स्प्लाइसेस में क्या होता है कि कॉमा जो है वो एक्स्ट्रा तौर पर यूज़, ज़्यादा कॉमा जो है वो उनका मिस यूज़ किया जाता है और जहाँ पे कॉमा यूज़ करना चाहिए वहाँ पे यूज़ नहीं किया जाता। उसके बाद करेक्टिंग एफ यूज़ सेंटेंसेस देख लेते हैं। इसके थ्री वेज हैं कि हम एफ यूज़ सेंटेंसेस को कैसे करेक्ट कर सकते हैं। पहला है कि आप क्या करें, डिवाइड करें एफ यूज़ सेंटेंसेस को इंटू टू सेंटेंसेस। कि जो एफ यू सेंटेंस आपको दिया गया जिसमें दो तीन सेंटेंसेस को कंबाइन किया गया है उनको आप क्या करें, डिवाइड करें, अलग अलग करें। उसके बाद क्या करना है, आपने पुट करना है comma and an appropriate joining word, मतलब such as and, but, so, जो कंजंक्शन ऑफ वर्ड्स कह सकते हैं। इन वर्ड्स को क्या करना है, आपने यूज़ करना है और कॉमा को यूज़ करना है इनको सेपरेट करने के लिए, ताकि इनमें जो है दोनों सेंटेंसेस में कंप्लीट थॉट दी जा सके।
जैसा कि ऊपर एग्जांपल दी गई थी, computer skills are useful in college, they will help you in getting a job as well. अब ये रॉन्ग था, इसमें जो है एरर था। अब इसको अगर हम करेक्ट करते हैं तो ये कैसे होगा, comma skills are use, sorry computer skills are useful in college. अब आप आगे देख सकते हैं कॉमा लगाया गया, and they will help you in getting a job as well. अब ये क्या है, ये करेक्ट सेंटेंस है। नीचे जो है इसी तरह नीचे आपको जो है एक दो और एग्जांपल्स दी गई, आपने वो भी देख लेनी है। और उसके बाद यहाँ पे एक नोट दिया गया है कि the comma always goes before the joining words, कि अगर आप कोई वर्ड जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं, दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करने के लिए आप कोई वर्ड यूज़ कर रहे हैं, तो जब कॉमा आएगा तो वो उस वर्ड से पहले आएगा। जैसे यहाँ पे था कि college computer skills are useful in college, आगे कॉमा था फिर वर्ड था, मतलब वर्ड से पहले कॉमा आया है, एंड वर्ड जो है ना ये ज्वाइनिंग के लिए यूज़ किया गया है, तो इससे पहले जो है वो कॉमा लगाया गया है। तो ये बात जो है ये आप लोगों ने माइंड में रखनी है। उसके बाद जो है यहाँ पे एक दो चीज़ें और भी बताई गई हैं, ये आप लोग रीड कर लीजिएगा। और उसके बाद क्या है, यहाँ पे एक और नोट दिया गया है कि put a comma at the end of a dependent word that begins a sentence. और उसके बाद प्रैक्टिस एक्सरसाइज टू दी गई है। यहाँ पे उन्होंने क्या कहा है कि करेक्ट करें each of the F use sentences, और उनका जो मेथड हमने बताया उसके अकॉर्डिंग जो है एफ यूज सेंटेंसेस को करेक्ट करें। अब यहाँ पे पहला देख लेते हैं, it was not his idea, he should have known be better than to do it. अब यहाँ पे जो है कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं लगाया गया, कोई कॉमा वगैरह नहीं यूज़ किया गया, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, it was not his idea, तो हम यहाँ पे कॉमा लगा ले, सॉरी ये फुल स्टॉप लगा लेते हैं और उसके बाद क्या लिखते हैं, he should have known better than to do it. अब जो है ये कंप्लीट सेंटेंस बन रहा है। उसके बाद सेकंड देख लेते हैं, it's easy to begin smoking, it's much harder to quit. अब यहाँ पे देखें ये दो सेंटेंसेस जो हैं कंबाइन किए गए हैं। अब इनको क्या करना है, हमने कॉमा और ज्वाइनिंग वर्ड जो है वो लगा के इसको सेपरेट कर लेना और उसको करेक्ट कर लेना है। जैसा कि it's easy to begin smoking, आगे कॉमा लगा दिया, but it's much harder to quit. अब ये जो है ये एक करेक्ट सेंटेंस बन गया है। इसी तरह बाकी एग्जांपल्स जो हैं वो आप लोगों ने खुद देख लेनी है। और उसके बाद करेक्टिंग कॉमा स्प्लाइस, इसको करेक्ट कैसे किया जाता है वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो इसका जो है मेथड जो है इसको क्या किया जाता है, इसके तीन मेथड सजेस्ट किए गए हैं। पहला मेथड क्या है, जैसे एफ यूज़ का था कि आपने क्या करना है, डिवाइड करना है comma splice into two sentences के, जो कॉमा स्प्लाइस दिया गया उन सेंटेंसेस को आपने डिवाइड करना है। उसके बाद जैसा कि यहाँ पे है Saad is always nervous about test, आगे डॉट जो है लगा के उसको अलग किया गया, his grades are usually the best in class. Second step बताया गया कि connect the two complete thoughts by placing a joining words, कि अब क्या करना है कि ज्वाइनिंग वर्ड्स को जो है यहाँ पे भी आपने ऐड कर देना कॉमा लगा के, सेम उसी तरह जैसे आपने एफ यू सेंटेंसेस को किया था। तो यहाँ पे साथ साथ एग्जांपल्स दी जा रही हैं, अगर आपको समझ ना भी आए तो आप एग्जांपल्स को जो है फॉलो करके अपना कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ऊपर जो था सिर्फ फुल स्टॉप लगा के उसको अलग किया गया था दोनों सेंटेंसेस को। यहाँ पे क्या किया जा रहा है, सेकंड स्टेप इसका कौन सा है, उसमें क्या करना है कि आप जो है कॉमा लगा के ज्वाइनिंग वर्ड लगा सकते हो। जैसा कि यहाँ पे अबाउट टेस्ट के बाद कॉमा लगाया गया, but his grades are usually the best in the class. तो बट वर्ड जो है ये ज्वाइनिंग वर्ड के तौर पर यहाँ पे यूज़ किया गया है। उसके बाद थर्ड जो है उसमें क्या है कि use subordination, add a dependent word to one of the complete thought. कि थॉट जो है वो कंप्लीट देने के लिए आपने क्या करना है, एक डिपेंडेंट वर्ड जो है वो यूज़ करना है। तो डिपेंडेंट वर्ड्स कौन से हैं, मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में करवाए थे, जहाँ पे आप लोगों ने वो किया था डिपेंडेंट वर्ड्स फ्रेगमेंट्स। तो उसमें कौन से वर्ड्स थे जो वाइल, सिंस, because, ऐसे वर्ड्स जो हैं वो कौन से होते हैं जो दो सेंटेंसेस को कंबाइन करते हैं और इनको क्या कहते हैं, डिपेंडेंट वर्ड्स कहते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं Saad is always nervous about test although his grades are usually the best in the class. अब यहाँ पे जो है ये भी एक करेक्ट सेंटेंस हो गया है, तो आपने जो है डिपेंडेंट वर्ड्स को भी यूज़ कर लेना है। तो ये जो है ये शॉर्ट क्वेश्चन अगर आपके जो है फाइनल टर्म होते हैं, जैसे कि पहले कैंपस में होते थे, तो ये शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है, आपको वो पूछ सकता है कि आपने बताना है कि ये कौन कौन से मेथड जो है वो करेक्ट है। एमसीक्यूज़ में भी आ सकता है, ट्रू फॉल्स में भी आ सकता है। ये शॉर्ट क्वेश्चन में जो आपके आते हैं उसमें ट्रू फॉल्स भी आ जाते हैं। समटाइम पाँच नंबर का जो है क्वेश्चन आ जाता है, उसमें ट्रू फॉल्स बताने होते हैं। कैसे बताने होते हैं, जैसा यहाँ पे एक स्टेटमेंट दी गई है, डिवाइड कॉमा स्प्लाइस को अगर हमने करेक्ट करना तो हम क्या करते हैं, जो है डिवाइड करते हैं सेंटेंस को। अब वो आपको पूछ सकते हैं कि ये ट्रू है या फॉल्स है। तो जब आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि ये ट्रू है, इसलिए ऐसे स्टेटमेंट्स को लाजमी तौर पर कर लिया करें। उसके बाद प्रैक्टिस एक्सरसाइज थ्री की उन्होंने क्या कहा है कि आप जो है करेक्ट करें कॉमा स्प्लाइस को, जो मेथड ऊपर बताया गया उनको यूज़ करके। आपने क्या करना है, ज्वाइनिंग वर्ड लगाना है और कॉमा को यूज़ करना है, ये सेंटेंस जो है ये करेक्ट हो जाएंगे। जैसे ऊपर एग्जांपल दी थी वैसे इसी को फॉलो करके आपने सॉल्व कर लेना है। अब यहाँ पे जो है रिव्यू दिया गया F use and comma spliced constructions का, ये आपने लाजमी तौर पर जो है ये देख लेना है। ये एमसीक्यूज़ में आ सकते हैं, आप लोगों ने इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। मैं अगेन कह रही हूँ, आपने रिव्यूड में जो आपको यहाँ पे फिल इन the blanks दी जाती हैं, इनको जो है वो लाजमी तौर पर जो है वो सॉल्व कर लेना। ये सारी जो है ऊपर आपको जो है स्टेटमेंट्स दी गई थी, उन्हीं में से फिल इन the blanks बना के दी दी गई हैं, आपने इनको सॉल्व। नीचे जो है वो आंसर भी लगे हुए हैं, अगर आपको सॉल्व नहीं होती, आपको समझ नहीं आती तो आप नीचे से जो है आंसर देख सकते हो। उसके बाद सिंगल वर्ड मॉडिफायर्स दिए गए हैं। इसमें क्या होता है कि एक सिंगल वर्ड जो है उसको यूज़ किया जाता है। किस लिए यूज़ किया जाता है कि उस पर एक अटेंशन दी जाती है, किसी स्पेशल चीज़ पे या किसी चीज़ पे अटेंशन देने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसा कि ओनली, आलमोस्ट एंड नियरली। जैसा कि एक एग्जांपल दी गई है कि I only asked my boss for one day's leave but he refused. ये करेक्ट कैसे है कि I asked my boss for only one day leaves but he refused, कि सिर्फ एक दिन के लिए, तो एक दिन पे फोकस करवाया जा रहा है कि सिर्फ एक दिन के लिए, तो किसी वर्ड पे फोकस करवाने के लिए सिंगल वर्ड मॉडिफायर्स यूज़ किए जाते हैं। वर्ड्स कौन से, जैसे ओनली हो गया, आलमोस्ट हो गया, नियरली हो गया, ऐसे वर्ड्स जो हैं सिंगल वर्ड मॉडिफायर्स होते हैं।
तो I hope कि आप आज का लेक्चर जो है ये कंप्लीट हो गया और आपको समझ आ गया होगा कि इसको कैसे इसके कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो गए होंगे, सब समझ आ गई होगी। आप प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स से शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन के बटन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो है मैं ऐसे सब्जेक्ट्स पे जो है सॉल्यूशंस जो है अपलोड करती रहती हूँ, असाइनमेंट्स, क्विज़ और जीटीबी वगैरह के, तो वो भी आप तक जो है वो ईज़िली पहुँच जाएँ। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।